Welcome to HM classes. HM classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम कवर करने जा रहे हैं सरकारी असिस्टेंट प्रोफेसर की 36 विभिन्न विषयों में बम्पर भर्ती 2022। इसमें सोलह सौ उनहत्तर वैकेंसीज निकल कर आ रही हैं जो कि गवर्नमेंट असिस्टेंट प्रोफेसर है ये। लेकिन जो विज्ञप्ति है वो मैं आपको पहले बता दूं, मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से रिलीज़ की गई है और डिटेल में हम देखने जा रहे हैं। इसमें 36 मल्टीपल सब्जेक्ट्स हैं। इसमें हम एलिजिबिलिटी कवर करने वाले हैं, exam pattern, age limit and how to application form, आप कैसे एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स, कंप्लीट डिटेल जानेंगे इसके बारे में। चलिए हम आगे बढ़ें। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फ्रेंड्स रिलेटिव के साथ शेयर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए फॉर ऑल नोटिफिकेशन। सबसे पहले मैं आपको सब्जेक्ट बता देता हूँ, छत्तीस सब्जेक्ट जो भी है। उसके बाद पूरी डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ कि कहाँ से आप अपनी पूरी वैकेंसी, इसमें क्या है कि हर एक सब्जेक्ट की अलग से वैकेंसी को रिलीज़ किया गया है, तो आपको अपने ही सब्जेक्ट की अलग से वैकेंसी देखनी पड़ेगी। लेकिन पहले हम सब्जेक्ट कवर कर लेते हैं कि कौन से सब्जेक्ट में वैकेंसीज है। तो पहले हम आ जाते हैं इसके पूरे, आप जैसे देख पा रहे हैं मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग से सहायक प्राध्यापक असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती है। इसमें जो सब्जेक्ट है आप देखिए, एक अर्थशास्त्र है, हिंदी, भूगोल, जीव रसायन, वनस्पति विज्ञान, रसायन शास्त्र, रसायन भौतिकी, वाणिज्य, नृत्य, अंग्रेजी, भूगर्भ शास्त्र, इतिहास, गृह विज्ञान, विधि, मराठी, सैन्य विज्ञान सब्जेक्ट। और जो रिक्तियाँ दी हुई अलग अलग कैटेगरी में, I S, E W S, S C, S T, सबकी अलग अलग दी हुई है। पूरा ग्राफ आप पॉज करके भी देख सकते हैं अपने सब्जेक्ट में। गणित, चित्रकला, दर्शन शास्त्र, पर्यावरण विज्ञान, रसायन, ऑर्गेनिक, प्राणी शास्त्र, उर्दू, वैद्य, सांख्यिकी, संस्कृत साहित्य, समाजशास्त्र, राजनीतिक शास्त्र, मनोविज्ञान, संस्कृत व्याकरण, संस्कृत प्राचार्य, भौतिक शास्त्र, संस्कृत संगीत, संगीत वाद्य और संगीत वाद, संगीत गायन। इसमें अनरिजर्व में जो पोस्ट हैं पाँच सौ चौपन है। फिर उसके अलावा एसटी की है, एससी की है, ओबीसी की है, सबकी मिला के सोलह सौ उनहत्तर वैकेंसीज है। ये महिलाओं की अलग से दी हुई है और कैटेगरीज जो स्पेशल कैटेगरीज में उसकी है। ये तो छत्तीस विषयों की सब्जेक्ट मैंने आपको बता दी है, जिसमें विज्ञप्ति, इसमें आ, किस सब्जेक्ट में कितनी विज्ञप्ति है आप जिससे सामने देख पा रहे हैं। अब मैं बात कर लेता हूँ इसके नोटिफिकेशन की और लेके चलता हूँ मैं आपको।
आप जैसे कि देखिए कि हमने ये एक जो विज्ञप्ति निकाली है वो वाणिज्य की है। विज्ञप्ति लगभग सब सेम ही है, लेकिन आपको इसमें अप्लाई करने की जो डेट है ना वो अलग अलग है। तो आपको, आप जिस भी सब्जेक्ट, छत्तीस सब्जेक्ट में आपका जो भी सब्जेक्ट है उसके लिए आपको इसकी मेन वेबसाइट पर आ जाना होगा। गूगल पे आप सर्च कर सकते हैं mppsc dot M P dot government dot in. वहाँ पर आपको अपने ही सब्जेक्ट की एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करके रीड करना होगा, उसमें डेट देखनी होगी। जैसे ये वाणिज्य की एक हमने निकाली है और एक हिस्ट्री की निकाली है, दोनों में अप्लाई करने की डेट अलग अलग है। मैं आपको बता दूं सब सब्जेक्ट की अलग है। जैसे इसमें हिस्ट्री की देखें मैं बताऊं तो एक मार्च से इकतीस मार्च के बीच में आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप वाणिज्य में देखेंगे तो पंद्रह फरवरी से लेके चौदह मार्च के बीच तक अप्लाई कर सकते हैं। यानी छत्तीस सब्जेक्ट की अलग अलग ही अप्लाई करने की डेट है, ये आपको गौर करना है और अपने ही सब्जेक्ट में अप्लाई करने के लिए पूरी विज्ञप्ति को पढ़ना है। सबसे पहले हम वाणिज्य की बात कर लेते हैं। वाणिज्य में जैसे मैं बताऊं पंद्रह फरवरी से चौदह मार्च की डेट दी हुई है और आयु की गणना एक जनवरी दो हज़ार तेईस से की जाएगी। टेंथ की मार्कशीट के हिसाब से आपको फॉर्म भरना है। और उसके अलावा जो है इसमें जो मेन मेन चीज़ें हैं वो ही कवर करेंगे इसमें, और सबके लिए सेम ही चीज़ है, केवल अपने सब्जेक्ट को छोड़कर। इसकी मेन वेबसाइट पर ही आपको इसमें इसकी अप्लाई करने का जो लिंक है वो मिल जाएगा। परीक्षा का पैटर्न जो दिया हुआ है वो मैं आपको बता दूं, परीक्षा का पैटर्न आपका परीक्षा होगी जो वस्तुनिष्ठ परीक्षा होगी, उसके बाद तीन गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा और उसके साथ आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद इसमें सिलेक्शन होगा। लेकिन इसमें मैंने एक बात और देखी है कि जो एमपी के लोग हैं उनमें वो पहले से ही गेस्ट फैकल्टी में काम कर रहे हैं, तो उनको अलग से मार्क्स भी मिल रहे हैं जितने उन्होंने गेस्ट लेक्चर लिए हैं, तो उनके लिए ये भी फ़ायदा है। जो आउट ऑफ एमपी है वो अप्लाई कर सकते हैं और उन्हें अप्लाई करने के लिए अनरिजर्व कैटेगरी में ही अप्लाई करना पड़ेगा। आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आप एमपी से बाहर के हैं तो आपको अनरिजर्व कैटेगरी में ही अप्लाई करना है, ये आपको ध्यान रखनी है बात। और बाद में संशोधन के लिए उसी समय टाइम मिल रहा है, बाद में संशोधन नहीं होगा। ये रिक्तियों जैसे कि इसमें जो भी आपकी पर्टिकुलर सब्जेक्ट है उसमें अलग से रिक्तियां भी आपको दिख जाएगी। जैसे COMMERCE की है, हमने पहले भी इसको कवर कर रखा है। अगर एलिजिबिलिटी की बात करूं तो कंसर्न सब्जेक्ट में आपको पीजी होना चाहिए और 55% के साथ होना चाहिए। अगर आप एमपी से बाहर हैं, अगर आप एमपी के अंदर ही हैं, एमपी का आपको जो मूल निवास प्रमाण पत्र मिला हुआ है तो आप रिजर्व कैटेगरी में हैं तो 50% मार्क्स के साथ भी आप अप्लाई कर सकेंगे।
और इसमें जो वेतन है वो सत्तावन हज़ार सात सौ का ही है। जो पे ग्रेड होती है वो छः हज़ार वाली है होती है। और उस पर ये जो एकेडमिक स्तर दिया होता है वो दस है, जो कि नॉर्मल सब में ही रहता है, इसमें कोई नहीं नहीं है बात। अगर आप नेट हैं, एमपी से सेट हैं या आप पीएचडी हैं 2009 के अनुसार, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप नेट हैं, किसी बाहर से हैं तो कर सकते हैं। ये कंसर्न सब्जेक्ट दिए हुए हैं कि जैसे वाणिज्य का वाणिज्य जो अंकित सब्जेक्ट है उसमें होना चाहिए, ऐसे आपके सब्जेक्ट दिए हुए किसमें आपका सेम होना चाहिए या अलाइन सब्जेक्ट माना गया है। आयु देखिए 21 वर्ष से 40 वर्ष है, यानी 21 से 40 जो भी एमपी से बाहर है कैंडिडेट वो 21 से 40 वाले ही अप्लाई कर पाएंगे। जो एमपी के अंदर है उनको ही एज का रिलैक्सेशन दिया जाएगा, ये आपको ध्यान रखनी है बात। यानी एमपी से बाहर वाले 40 वर्ष। इसमें एक और अच्छी बात है, इसमें जो सेवानिवृत्ति की आयु दी है ना वो आपकी इसमें पैंसठ वर्ष तक की रहेगी, इसमें ये पहले बता दिया गया है। चयन प्रक्रिया मैंने आपको बता दिया कि एग्ज़ाम और प्लस ये होगा। और पर इसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है, इसमें बता रहा है कि जो भी पेपर होंगे उनमें हर अलग अलग पेपर में 40 परसेंट जो बाहर के कैंडिडेट हैं वहाँ में जो रिलैक्सेशन दिया हुआ वो अलग बात है। बाहर के कैंडिडेट वालों को जो एमपी से बाहर हैं उनको मिनिमम 40 परसेंट मार्क्स लाने होंगे तो ही वो इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट होंगे, अदरवाइज नहीं। परीक्षा के लिए भी ये सम बता दिए गए कि भोपाल में, उज्जैन में और आपका दिया हुआ है इंदौर, शहडोल, ग्वालियर, चंबल, जबलपुर, रीवा, सागर और नर्मदापुरम, यहाँ पे आपकी ये परीक्षा के केंद्र होंगे। परीक्षा के केंद्र भी बता दिए गए, दस केंद्र होंगे। अब मैं आपको इसमें लेके चल रहा हूँ कि आप इसको अप्लाई कैसे करेंगे और ये पूरी विज्ञप्ति को आप किस तरीके से पढ़ेंगे। ये देखो गेस्ट लेक्चर के अंक भी दिए हुए हैं कि कितने आपने लिए हैं, कितने अंक आपको मिलने वाले हैं, यानी उनके लिए बहुत अच्छी व्यवस्था की गई है कि किस तरीके से उन्होंने अपने ही लोगों को कैसे प्रोटेक्ट किया है। ऐसी हर कोई सरकार नहीं कर पाती है, राजस्थान सरकार तो बिल्कुल भी नहीं कर पा रही है। और जबकि बाहर के जो दूसरे सरकारें हैं, दूसरे स्टेट की सर जो गवर्नमेंट्स हैं, उन्होंने अपने ही कैंडिडेट को प्रोटेक्ट करने के लिए काफ़ी नियम बना के रखे हैं, जबकि राजस्थान सरकार मॉडल स्टेट कहलाती है, जबकि यहाँ पे वहाँ बिल्कुल ही बेरोजगारों के लिए बिल्कुल फेल हो चुकी है, क्योंकि राजस्थान की सरकार में अपने ही कैंडिडेट जो कि राजस्थान के हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, उनकी रिजर्वेशन के लिए अभी तक कोई ऐसा नियम नहीं बना हुआ है, जबकि एमपी ने बना दिया है और भी स्टेट ने बना दिया है, हरियाणा ने बना दिया है, काफ़ी स्टेट ने बना दिया है, लेकिन राजस्थान की सरकार सोई हुई है इस मामले में। बस बेरोजगारों से फॉर्म भरवाओ और मस्त रहो, इस वाली स्ट्रेटजी पे चल रही है। सबसे पहले हम आप जाते हैं मध्य प्रदेश की ओर। मध्य प्रदेश में आप देखिए यहाँ पर इसकी मेन वेबसाइट पर जैसे आप आ जाते हैं वेबसाइट मैंने आपको बता दिया mppsc.mp.government.in। यहाँ पे आपको एडवर्टाइजमेंट के सेक्शन पे आ जाना है। यहाँ से सिक्स नंबर से ये शुरू हो रही है विज्ञप्तियाँ। देखो बायोकेमिस्ट्री, बॉटनी, केमिस्ट्री और ये जो केमिस्ट्री, फिजिकल, कॉमर्स, यहाँ पर जिस भी सब्जेक्ट से आप बिलोंग करते हैं आप नीचे आ जाएंगे। ये वन टू थ्री तक है। यहाँ पे फोर यानी सिक्स नंबर से लेके फोर्टी वन तक जो सीरियल नंबर है वहाँ तक असिस्टेंट प्रोफेसर की ही सबकी ही वैकेंसीज की दी हुई है। आपको केवल अभी इतना करना है, यहाँ पे ऑल डिटेल पे क्लिक कर देना है या क्लिक here पे कर देना है। यहाँ अटैचमेंट के लिए या डिटेल के लिए आप जैसे ही क्लिक करेंगे ना, जैसे मैं आपको इसमें बता देता हूँ कि हमने कॉमर्स पे ऑल डिटेल पे क्लिक कर दिया, तो ऑल डिटेल पे करते ही यहाँ पे इसकी डेट, स्टार्ट डेट आ जाएगी, एंड डेट आ जाएगी और अटैचमेंट पे क्लिक करेंगे तो ये पूरी विज्ञप्ति इस तरीके से डाउनलोड हो जाएगी जिसको आप पढ़ सकते हैं। और यहीं पे आपकी जब भी फॉर्म स्टार्ट होगा तो यहीं पे आपका लिंक भी शो होने लग जाएगा जिस पे आप जाके रजिस्ट्रेशन करके इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी हो तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। मैं फिर से एक बार रिमाइंड करवा रहा हूँ, हर एक सब्जेक्ट की अप्लाई करने की डेट अलग है। आप अभी से ही अपने सब्जेक्ट की अप्लाई करने की डेट चेक कर सकते हैं। उसके बाद अप्लाई करने का लिंक आपको वहीं मिल जाएगा। अगर स्टार्ट हो गई है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इससे रिलेटेड क्वेश्चन या क्वेरी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। Keep watching our channel. Thank you for watching our channel.